Om Sai Ram, her her mahadev. आज का साई संदेश। ज़िंदगी सबको खुशी तो नहीं देती, लेकिन आए दिन एक नया तजुर्बा ज़रूर देती है और तजुर्बे कभी खाली नहीं होते। कभी कभी इंसान को लगता है कि जैसे पूरा जीवन दूसरों के लिए ही है, खुद के लिए तो कुछ है ही नहीं। हमेशा दूसरों की खुशियों की परवाह करना, दूसरे की नापसंद पसंद, इसी चिंता में लगे रहना। कभी खुद को तो जान ही नहीं पाए, खुद की पसंद नापसंद का तो ख्याल ही नहीं आया, क्योंकि हमेशा दूसरों को खुश करने में, मनाने में लगे रहते हैं, अपने लिए कभी समय नहीं निकाल पाते। लेकिन तब भी हम सबको खुश नहीं रख सकते। इंसान कभी किसी से खुश हो ही नहीं सकता। यहाँ इंसान वक्त और ज़रूरत के अनुसार चलते हैं। जब तक ज़रूरत पूरी होती है तो सब अच्छा है, लेकिन जिस दिन कोई ज़रूरत पूरी ना कर सके तो उसी दिन आप सबसे बुरे इंसान बन जाते हो। समझदार इंसान कब बनता है? या तो उसे उम्र का तजुर्बा हो जाता है, या फिर बहुत छोटी उम्र में जिसने बहुत कुछ बुरा देख लिया हो, वो इंसान समझदार बन जाता है। आधे से ज़्यादा दुख हमारे जीवन में क्यों आते हैं? क्योंकि हम उन लोगों से उम्मीद करते हैं जिनसे हमें उम्मीद करनी ही नहीं चाहिए। अगर आपको खुद की मेहनत पर, अपने कर्मों पर विश्वास है तो आप अकेले चलते रहिए। भगवान हमेशा आपका साथ देंगे और हमेशा आपके साथ हैं। सच कभी हारता नहीं है, लेकिन झूठ बहुत तेज़ी से फैलता है और वो सच को कुछ समय के लिए दबा भी लेता है। आप सही होते हुए भी खुद को सही साबित नहीं कर पाते, क्योंकि वो शब्द ही नहीं है जो आपको सही साबित कर पाए। जिसे आप पर विश्वास है वो कभी आपसे सफाई नहीं चाहेगा, और जो लोग आप पर कभी विश्वास कर ही नहीं पाए तो आप कभी उनकी नज़रों में खुद को सही साबित नहीं कर पाओगे। इसलिए आप खुद की परवाह करें, खुद की खुशियों की परवाह करें। जब इंसान की परवाह करने वाला कोई होता है तब उसे चिंता नहीं होती, लेकिन जब कोई परवाह करने वाला है ही नहीं तो आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप खुद की परवाह करें, खुद की फ़िक्र करें, खुद की कदर करें। जब तक आप खुद की कदर नहीं करेंगे तो लोग आपका यूं ही मजाक उड़ाते रहेंगे। जिस दिन आपने खुद को पहचान लिया, खुद की अहमियत को जान लिया, तो आप बहुत अहम बन जाओगे। ज़िंदगी ऐसी ही है, उलझी है तो उलझे रहने दो, जैसे चलती है वैसे चलने दो। आप सिर्फ अपने कर्म पर विश्वास रखो। अगर आप अपने कर्मों के प्रति सच्चे और ईमानदार हैं तो आप आंखें बंद कर कर्म करते रहिए, तो कभी भी कहीं भी कोई भी आपके साथ कभी गलत नहीं कर पाएगा।
और जो इंसान के भाग्य में लिखा होता है, वह दूर जाकर भी आपके पास लौट आएगा। लेकिन जो भाग्य में नहीं भी लिखा है, वो आकर भी चला जाएगा। इसलिए इंसान को हमेशा जीवन में प्रसन्न रहना चाहिए, कभी जीवन से निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि दुख और परेशानियाँ हर किसी के नसीब में नहीं होती हैं, ये भी किस्मत वालों को ही आजमाती हैं। तो इसलिए क्या हुआ अगर आज बुरा वक्त है तो कल अच्छा भी ज़रूर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ स्थायी कुछ भी नहीं है। समय समय पर बदलाव ज़रूर आता है और यही सृष्टि का नियम भी है। आप कभी अपने सपने को ये सोचकर मत छोड़िएगा कि सपना पूरा होने में वक्त लग रहा है। जितना बड़ा सपना होगा, उतनी ही ज़्यादा मेहनत भी होगी। अगर आप अपने सपने को बीच में ही छोड़ देंगे तो वक्त का क्या है, वो तो गुजरता ही जाएगा। इसलिए जितना सफ़र आप तय कर चुके हैं, उससे आधा सफ़र भी आगे बाकी नहीं है। इसलिए जीवन में पीछे मुड़कर देखने की गलती कभी मत करिएगा, आगे बढ़ते चले जाइएगा। रास्ते में कांटे पत्थर मिलेंगे ज़रूर, लेकिन वो इंसान को संभलना सिखाते हैं। जब पैर में कोई कांटा चुभ जाता है, तब इंसान संभल संभल कर चलना सीख जाता है। तो दुख और परेशानियाँ हमें तोड़ने के लिए नहीं, बल्कि हमको मजबूत बनाने के लिए आते हैं। और कोई भी दुख और परेशानी इतनी बड़ी नहीं होती जिसका कोई हल नहीं होता। आपकी दुख और परेशानी से ज़्यादा बड़े आपके हौसले हैं, इस बात पर विश्वास रखिए और हर मुसीबत का सामना करने के लिए तैयार रहिए, तो एक दिन दुख और परेशानियाँ आपके जीवन में आना ही छोड़ देंगी। बहुत जल्द सब कुछ अच्छा हो जाएगा। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। Om Sai Ram, her her mahadev.